हेलो फ्रेंड्स, फिर से आपका स्वागत है आपके अपने एजुकेशनल चैनल में। आज कुछ और क्वेश्चंस करेंगे BIOLOGY से संबंधित जो आपके आने वाले TGT PGT exams के लिए और ट्वेल्थ एग्ज़ाम्स। इसके अलावा अगर आप कोई भी साइंस BIOLOGY से संबंधित एग्ज़ाम दे रहे हैं तो वहाँ पर ये काम आएगा। तो पहला क्वेश्चन है स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम परफॉर्म्स, ठीक है, एपीएस के प्रीवियस पेपर चल रहे हैं, ठीक है, लेकिन ये आपके हर एग्ज़ाम में काम आते हैं। तो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का काम क्या है ये पूछा गया है। पहला है सिंथेसिस ऑफ लिपिड्स, जी हाँ सिंथेसिस ऑफ लिपिड भी करता है। ग्लाइकोजेनोलिसिस, जी हाँ ये भी होता है इसका, अगर हम स्मूथ एंडोप्लाज्मिक की बात करें। और स्टेरॉल मेटाबॉलिज्म, जी हाँ, और डिटॉक्सिफिकेशन, ठीक है। अगर ऑप्शंस में जाएँ ओनली फोर नहीं तो ऑल करेक्ट हैं, जी हाँ सारे इसके सारे जो हैं ये करेक्ट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। So a snake that is viviparous, ठीक है, विविपैरी मतलब जो स्नेक को ही जन्म देगा, ठीक है, एग नहीं देगा, तो इनमें से कौन सा है? सो ऑप्शन देखें पिट वाइपर, जी हाँ पिट वाइपर पहला ही आंसर यहाँ पर आ चुका है हमारा, ठीक है, विविपैरी इसमें पाई जाती है। इसके अलावा रसेल्स पिटलेस वाइपर नहीं, रेटल स्नैक में नहीं मिलेगा, करेट में नहीं मिलता ये, जो पिट वाइपर है उसमें विविपैरी पाई जाती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है। The glochidium larva of Unio, ठीक है, जो ग्लोचिडियम लार्वा है यूनियो का वो क्या होगा, ठीक है, तो वो एक्टोपैरासाइट होता है, ठीक है, एंडो नहीं होगा, फिश के ऊपर होता है, पैरासाइट होता है वो तो ऊपर होता है, इनसाइड नहीं होता है, ठीक है, फ्री स्विमिंग नहीं होता और बॉटम में बिल्कुल नहीं रहता, नीचे तलस में नहीं रहता, ये जो है एक एक्टोपैरासाइट है, यानी कि फिश के अबव रहता है। सो राइट आंसर हो गया फोर्थ वन। कुछ सिंपल क्वेश्चन भी आपको देखने को मिल जाएंगे कि ओजोन डे ऑब्जर्व्ड इन, तो ओजोन डे कब होता है? सितंबर 16 को। तो डे वाइज जितने भी साइंस से रिलेटेड डेज वगैरह हैं तो वो ज़रूर कंसिडर कीजिएगा, इंपॉर्टेंट होते हैं, कुछ भी पूछ सकता है आपसे। एक और सिंपल सा क्वेश्चन आया है, in which stage does centromere divide in two, ठीक है, सेंट्रोमेयर दो में कब डिवाइड हो जाता है, ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है, अपोजिट पोल्स में जब जाएगा, सो यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है आपका एनाफेज सेकेंड, ठीक है, दूसरा ही जो आंसर है हमारा सही है। सो यहाँ से आपको ये चीज़ निकल के आ रही है कि मियोसिस भी आपने जो है ध्यान से पढ़नी है। तो टॉपिक वाइज भी मैं आपको बताते जा रहा हूँ और आप लोग भी कंसिडर कीजिएगा अगर मैं सीधे नेक्स्ट क्वेश्चन में आता हूँ, क्योंकि आपको प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा मिले ये मैं चाहता हूँ, ठीक है। तो आप टॉपिक्स को ज़रूर पकड़िएगा, उसके हिसाब से अपने एक टॉपिक क्लियर करके जाइएगा।
ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है, एरिस्टोटल्स लांटेन, ठीक है, अकर्स इन, तो जो एरिस्टोटल के अरस्तु की लालटेन जिसने कहा जाता है तो वो किसमें मिलती है, ठीक है। सो पहला इसमें आंसर सही है कि इकाइनोडियम है, ठीक है, ये उत्तर सही है इसका, और कई बार आ चुका है तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है आप लोगों के लिए, ठीक है। ये ही question same to same question जो है कई बार मैंने देखा हुआ है रिपीट होते हुए, बहुत सारे TGT के एग्जाम्स में लिए रिपीट होता है। अगला प्रश्न है compare to blood our lymph has, ठीक है, ब्लड से अगर कंपेयर करें तो हमारे लिम्फ में क्या होगा, ज़्यादा डब्ल्यूबीसी होती हैं, ठीक है, सिंपल क्वेश्चन है, लिम्फ में आपका डब्ल्यूबीसी ज़्यादा पाई जाती हैं and no RBC, RBC नहीं मिलती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया, तो बी आपका राइट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन भी अच्छा है कि Sertoli cells are found in, तो सर्टोली सेल्स कहाँ पर मिलती हैं, ठीक है, ह्यूमन रिप्रोडक्शन से चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन आपका आ चुका है। So seminiferous tubules and provide nutrition to germ cell, ठीक है, ये क्या करेंगे आपकी सेमिनिफेरस ट्यूबुल्स में मिलती हैं, ठीक है, मेल्स में, और ये प्रोवाइड करेंगी न्यूट्रिशन, ठीक है, जर्म सेल्स को न्यूट्रिशन को प्रोवाइड करती हैं, ठीक है, मेनली यहाँ पे स्पर्म जो है सेल्स हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, which of the following has its own DNA, ठीक है, इनमें से अपना डीएनए किसका पास है, तो वो है माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया के पास है। अब देखिए what differentiate leaf of dicot from monocots, ठीक है, लीफ में क्या डिफरेंस है, लीफ अगर बात करें लीफ में डिफरेंस की, so differentiation of spongy and palisade parenchyma, ठीक है, तो स्पॉन्जी और पैलिसेड पेरेन्काइमा जो है इसमें डिफ्रेंशिएट होता है किसमें, डाइकॉट और मोनोकॉट में। So B is the right answer. अगला प्रश्न भी अच्छा है कि प्रोबायोटिक्स आर, तो प्रोबायोटिक्स क्या होती हैं, ठीक है, प्रोबायोटिक्स का यहाँ पे पूछ रहा है, तो ये लाइव माइक्रोबियल फूड सप्लीमेंट होते हैं, ठीक है। प्रोबायोटिक का आजकल काफ़ी प्रचलन भी है, ठीक है, प्रोबायोटिक के बारे में आप लोगों से कई क्वेश्चंस भी बनते हैं, सो ये उन्हीं में से एक क्वेश्चन है कि प्रोबायोटिक के बारे में, ठीक है, कि ये प्रोबायोटिक होते क्या हैं आखिर। सो, जैसे लेकिन आजकल अगर मैं बताऊं तो सबसे उपयुक्त ये रहता है कि दही में, ठीक है, दही अगर आप खा सकते हैं सुबह सुबह खाली पेट, उसमें नेचुरल प्रोबायोटिक्स आपको मिलेंगे। अगला है Alzheimer's disease in humans is associated with the deficiency of, तो अल्जाइमर डिजीज़ किससे रिलेटेड पूछा गया है, अल्जाइमर की जो बीमारी है वो आपकी एसिटिल कोलिन से रिलेटेड होती है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखते हैं, Frog difference differ from humans in possessing, तो फ्रॉग्स कैसे डिफ्रेंशिएट होते हैं? तो फ्रॉग की जो ब्लड सेल है आरबीसी, इनमें मिलता है आपका न्यूक्लियस, जी हाँ न्यूक्लिएटेड, ठीक है। ह्यूमंस में डिवॉइड होगा, ह्यूमंस में नहीं मिलता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला देखिए, which one of the following is an example of ex situ conservation. तो ex situ in situ conservation, ये एग्जाम्पल्स आपको अच्छे से देखने होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर एक्स सीटू होते हैं सीड बैंक, ठीक है, सेंचुरी, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और आपका सेक्रेड ग्रुप्स और नेशनल पार्क्स, ठीक है। सेंचुरी की स्पेलिंग गलत लिखी गई है, एस ए एन सी करके होता है, ठीक है, T U A R E sanctuary. So ये तीनों क्या हो गया आपके एग्जाम्पल हो गए आपके इन सीटू कंजर्वेशन के, सीड बैंक एक्स सीटू में आ जाता है, ठीक है। ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होंगी। Common indicator organism of water pollution is, तो वाटर पॉल्यूशन का कॉमन इंडिकेटर कौन है? तो वो आपका इसेरिकिया कोलाई, ई कोलाई भी जिसे कहते हैं। अगला है phenomenon of plasmolysis occur when, तो प्लाज्मोलिसिस कब होता है, ठीक है। कुछ सिंपल क्वेश्चन भी आएंगे फिजियोलॉजी से रिलेटेड। तो cells are kept in hypertonic solution, जी हाँ, जब हाइपरटोनिक सोल्यूशन में रखा जाएगा तो प्लाज्मोलिसिस की फेनोमेनन होती है। ऐसे डीप्लाज्मोलिसिस भी पूछ सकता है, ठीक है, हाइपरटोनिक में जाएगा तो डीप्लाज्मोलिसिस हो जाए, होने स्टार्ट हो जाएगी। अगला है signals of parturition originate from, फिर से क्वेश्चन आ गया आपका ह्यूमन रिप्रोडक्शन से, इंपॉर्टेंट जो चैप्टर ये बनता है आपका, किसी भी टीचिंग एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो, बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो वहाँ पर ह्यूमन रिप्रोडक्शन जो चैप्टर है बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। एनसीईआरटी से भी आप इसे पढ़ेंगे तो काफ़ी अच्छा क्लियर हो जाएगा आपका, ठीक है। तो पार न्यूट्रिशन, ठीक है, डिलीवरी के टाइम पे जो सिग्नल्स होते हैं वो कहाँ से ओरिजिनेट होंगे, वो होंगे आपके both placenta as well as fully developed uterus, दोनों के द्वारा, ठीक है। तो A is our right answer. अगला, which one of the following is the most widely accepted method of contraception in India at present, ठीक है, कॉन्ट्रासेप्शन की सबसे अच्छी युक्ति अभी तक जो ज़्यादा यूज़ करी जाती है इंडिया में कौन सी है, ठीक है। बहुत से विद्यार्थी मुझसे कहते हैं कि सर एनसीईआरटी के क्वेश्चन कम आते हैं एपीएस में, लेकिन अगर आप देखें APS, KVS, DSSSB, NVS के एग्जाम आप दे रहे हैं तो वहाँ पर एनसीईआरटी मैक्सिमम पूछी जाती है। ये भी क्वेश्चन एनसीईआरटी का फोर्थ चैप्टर है ट्वेल्थ का, ठीक है, वहाँ से लिया गया आपका, ठीक है। तो आईयूडीज़ जो है राइट आंसर है, ठीक है। क्वेश्चन को आप देखिए और टॉपिक पकड़िए और उन पर शुरू हो जाइए वर्क करना। अगला, the embryonic skeleton is formed by, ठीक है, एम्ब्रियो का जो स्केल्टन है वो किससे बनता है, वो बनता है आपका हाइलाइन कार्टिलेज का, ठीक है। पहले आंसर सही हो गया आपका, तो हाइलाइन कार्टिलेज से बना होता है। Crop plants grown in monoculture, monoculture में जो क्रॉप प्लांट ग्रो होते हैं वो हाईली प्रोन टू पेस्ट, ठीक है, बहुत ही संवेदनशील होते हैं जो भी उनके पेस्ट हैं उनके लिए, ठीक है, तो उनकी बहुत ज़्यादा केयर की आवश्यकता होती है। So B is the right answer.
अगला क्वेश्चन है boron in green plants assists in, ठीक है, बोरोन किसमें हेल्प करता है, ठीक है, ये जितने भी मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं इस चैप्टर को भी अच्छे से देख लीजिएगा आप, ठीक है, इलेवन ट्वेल्थ में आपको मिल जाएगा। तो किसका क्या रोल है, ठीक है, ऐसे ही इसका जो रोल है शुगर ट्रांसपोर्ट में होता है, आप देख सकते हैं आंसर। सो बोरॉन का जो हेल्प करता है वो शुगर के ट्रांसपोर्ट में हेल्प करता है। नेक्स्ट है, अगला है photochemical smoke pollution does not contain, ठीक है, फोटोकेमिकल अगर स्मोक पॉल्यूशन की बात करें, ठीक है, स्मोक प्लस फोग स्मोक बनता है, ठीक है, आपको पता होगा, तो उसमें क्या नहीं होगा, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड नहीं होती है, ठीक है, बी सही है, बाकी ओजोन पर एसिटिल नाइट्रेट, ठीक है, और आपका पर एसिटिल नाइट्रेट और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड होते हैं, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड नहीं होती जो फोटोकेमिकल स्मोक है उसमें। और एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक बनता है आपका ग्लाइकोलिसिस, टीसीए साइकिल वगैरह, ठीक है, रेस्पिरेशन में। तो ग्लाइकोलिसिस से क्वेश्चन आया है कि ग्लाइकोलिसिस में जब ऑक्सीडेशन होता है, during oxidation electron are removed by, तो इलेक्ट्रॉन किससे रिमूव होते हैं, ठीक है, ये एन ए डी प्लस के द्वारा होते हैं, ठीक है, कुछ भी क्वेश्चन इसमें बन सकता है, तो ग्लाइकोलिसिस, टीसीए साइकिल अच्छे से कवर कीजिएगा। मैं साथ ही साथ टॉपिक भी बनाते जा रहा हूँ आपको, ताकि आप लोगों को कम समय में आप जल्दी से इस टॉपिक को कवर कर सकें अच्छे से तरह, ताकि प्रीवियस ईयर्स में जो आते हैं उन्हीं में से क्वेश्चन बनते हैं, बस थोड़ा सा क्वेश्चन डिफरेंट करने के लिए वो कुछ और क्वेश्चन डाल सकते हैं, बाकी कभी-कभी रिपीट भी हो जाता है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इनको। एक और सिंपल क्वेश्चन आ गया, एंटीकोडॉन अकर्स इन, एंटीकोडॉन आपको पता है कि ट्रांसफ़र आरएनए में मिलते हैं, ठीक है, तो U A U G A U A G, ठीक है, ये उआ उगा वाग, ठीक है, कैसे भी आप इसको याद कर सकते हैं, यू ए ए, ठीक है, कभी पूछ लेता है, ठीक है, यू ए जी और यू जी ए, ठीक है, तो इनको बोलते हैं एंटीकोडॉन्स या टर्मिनेशन कोडॉन। सो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको सही लगे होंगे, अगर कुछ कंफ्यूजन हो तो ज़रूर पूछेगा। पार्ट ए के लिए भी जो है वीडियो जल्द से जल्द आएगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.